क्या होगा जब स्पेस में एस्ट्रोनॉट्स का एक ग्रुप डार्क मैटर पर एक्सपेरिमेंट करने के कारण अनंत मल्टीवर्स का ही पोर्टल खोल देते हैं, जिसमें कि कुछ लोग गलती से दूसरे पैरेलल यूनिवर्स में चले गए थे। अब ये सब हुआ कैसे और इसे ठीक कैसे किया जाए, जानने के लिए चलिए शुरू करते हैं आज की नई साईफाई मिस्ट्री सीरीज को। कहानी की शुरुआत एक सर्द भरी बर्फीली रात से होती है, जहां जो नाम की एक औरत अपनी बेटी के साथ सभी से छुपते हुए कहीं जा रही थी। यहाँ जो काफी ही घबराई हुई लग रही है और अपनी बेटी से कहती भी है कि पता नहीं कैसे, मगर जब से वो स्पेस से वापस लौटी है उसके आसपास का सब कुछ बदल चुका है, जैसे वो इस दुनिया को जानती ही नहीं। यहाँ के लोग, उसकी अपनी फैमिली, हर कोई उसे अनजाना सा लग रहा था, मानो वे सब बदल गए हों। मगर वो जल्द ही पता लगा लेगी कि उसके साथ ये सब हो क्या रहा है। और ये कहकर जो अपनी कार में रखे हुए एक डिवाइस को देखने लगती है, जिसे कि वो चुरा कर भागी थी। अब यहाँ से वे एक सुनसान पड़े एक पुराने घर में पहुँचते हैं, जहाँ जो आग जला अपनी बेटी को सोने को कहती है और खुद बाहर जा कार में वही डिवाइस चेक करने लगती है कि तभी उसे घर से अपनी बेटी के चिल्लाने की आवाज आई थी, मगर अंदर जाने पर उसकी बेटी तो आराम से सो रही थी। सो जो फिर से बाहर आती है और सरप्राइजिंगली इस बार उसे अपनी ही बेटी की आवाज दूसरी दिशा से आती हुई सुनाई देती है। अब ये सब हो क्या रहा है? कहानी इस रात के पाँच हफ्ते पहले के समय से दिखाई जाती है, जब जो अपने साथी एस्ट्रोनॉट्स के साथ International Space Station पर अपनी ड्यूटी पर थी, जहां पृथ्वी से जो की बेटी एलिस और उसका पति मैग्नस उससे वीडियो कॉल पर बातें कर रहे थे। तो वहीं इसी वक्त उनके स्टेशन पर एक बड़ा एक्सपेरिमेंट भी चल रहा था, जिसे कि मिशन कमांडर पोल कंडक्ट कर रहे हैं और उसे पृथ्वी से उनके हेड हेनरी उन्हें इंस्ट्रक्शन दे रहे थे कि उनके लिए ये एक्सपेरिमेंट कितना ज्यादा जरूरी है। दरअसल वैज्ञानिकों ने एक नया सेल डिवाइस बना लिया था, जिसे कि वे डार्क मैटर पर एक्सपेरिमेंट कर ये पता करने की कोशिश कर रहे थे कि हमारे ब्रह्मांड में इस डार्क मैटर का रहस्य क्या है। और आज पोल ने जब एक्सपेरिमेंट के लिए कैल डिवाइस को शुरू किया ही था कि उनके स्टेशन पर एक बड़ा धमाका होता है, मानो कोई अनजान चीज उनके स्टेशन से आकर टकराई हो और उनका कम्युनिकेशन तुरंत ही पृथ्वी के नासा बेस से टूट चुका था। तो वहीं पूरा ही स्टेशन इस टक्कर से पूरी तरह से डैमेज हो चुका है, जिससे कि स्टेशन में जो एस्केप शटल भी थे उनमें से एक तो सुरक्षित था मगर दूसरा काम नहीं कर रहा था। तो वहीं कमांडर पोल भी इस दौरान बुरी तरह से घायल हो गया। यहाँ नीचे हेनरी ऊपर मैसेज भिजवाता है कि चाहे जो भी हो, क्रू मेंबर्स को वो सेल डिवाइस सेफ और सुरक्षित रखना है, क्योंकि एक वही डिवाइस है जो कि डार्क मैटर के रहस्य को सुलझा सकता है। जहां स्पेस में जो अब बाहर अपने शिप को रिपेयर करने की कोशिश करने लगती है ताकि उनका स्टेशन पृथ्वी की ग्रेविटी से खींचता हुआ नीचे ना गिरने लगे और वे सभी मारे ना जाएं। वहीं बाहर देखने पर ऐसा लग रहा था मानो कोई अनजान चीज उनके शिप से क्रैश हुई हो। और यहाँ जो उसे देख ही रही थी कि अब अचानक से ही एक फीमेल एस्ट्रोनॉट की बॉडी उसके ऊपर से होते हुए स्पेस में बहने लगती है। यहाँ जो उसे पकड़ने की कोशिश भी करती है कि यह है कौन, मगर वो उसे पकड़ नहीं पाती। यहाँ जो रेडियो स्टेशन के अंदर मौजूद अपने बाकी क्रू मेंबर्स को बता भी रही थी कि कैसे उसने ऑरेंज सूट में कोई बॉडी देखी। वहीं ये अजीब इसलिए भी था कि जितने भी वे मेंबर्स स्टेशन पर आए थे उनमें से कोई भी गायब नहीं हुआ और उनके स्पेस सूट्स तो व्हाइट हैं, तो फिर वो ऑरेंज सूट में मरी हुई एस्ट्रोनॉट थी कौन?
यहाँ कम्युनिकेशन फिर से जुड़ने पर जो नीचे बेस पर सभी को यही सब बताती है, मगर अभी तो उनके सामने इससे भी बड़ी प्रॉब्लम थी, जहाँ उनका कमांडर पोल अपने जख्मों से मारा गया था और स्पेस स्टेशन और भी ज्यादा देर तक सरवाइव नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ की ऑक्सीजन उस टक्कर से लीक हो रही थी। तो बेस से उन्हें कहा जाता है कि बचे हुए क्रू मेंबर्स जल्दी से एस्केप पोड लेकर पृथ्वी पर वापस लौट आए। मगर यहाँ एक और दिक्कत थी, जहाँ ऊपर चार एस्ट्रोनॉट मौजूद थे और एक एस्केप पोड में सिर्फ तीन ही लोग आ सकते हैं, वहीं दूसरा पोड तो ऑलरेडी डैमेज हो चुका था। सो जो यहाँ से सीनियर होने के नाते फैसला करती है कि बाकी के तीनों मेंबर्स एक बचा हुआ पोड लेकर नीचे चले जाएं और वो तब तक दूसरे पोड को रिपेयर करने की कोशिश करेगी और बाद में नीचे आ जाएगी। वहीं वो बाकियों के जाने से पहले उन्हें ऑरेंज सूट वाली बॉडी की ड्राइंग बना नीचे भेज देती है, जो कि उसने स्पेस में देखी थी, ताकि वे इसके बारे में और ज्यादा छानबीन कर सकें। जहां गवर्नमेंट सेक्रेटरी आयरीन हेनरी से कहती भी है कि उन्हें उस डिवाइस कैल को स्पेस स्टेशन में ही छोड़ना होगा, क्योंकि उन्हें कोई मीटियोराइट डिटेक्ट नहीं किया था जो कि स्पेस स्टेशन से टकराया हो। और इसका एक ही मतलब है कि जो एक्सपेरिमेंट वे कैल डिवाइस से कर रहे थे उसी से उनका स्पेस स्टेशन डैमेज हो गया और कमांडर पोल मारा गया। मगर हेनरी इसके लिए तैयार न था और वो कहता है कि कैल डिवाइस से जो एक्सपेरिमेंट हुआ वो दुनिया को हमेशा के लिए बदल कर रख सकता है और उन्हें वो वापस लाना ही होगा, क्योंकि उसका डेटा उनके पास नहीं बल्कि उसी डिवाइस में सेफ रहता है। वहीं अब तक एस्केप शटल से तीन क्रू मेंबर्स नीचे सेफली लैंड कर चुके थे, जहां जो अकेली ही स्पेस स्टेशन पर रुक अपने एस्केप शटल को रिपेयर करने में लग जाती है और उसे पता चलता है कि अब उसके पास सिर्फ पाँच घंटे की ऑक्सीजन बची हुई है और इसी बीच उसे शटल को ठीक करना होगा, जिसके बाद यहाँ की सारी ही ऑक्सीजन लीक होते हुए स्पेस में बह जाएगी। तो वहीं कम्युनिकेशन के फिर से टूटने से पहले अब हेनरी द्वारा उसे बताया भी जाता है कि वो कैल डिवाइस को अपने साथ एस्केप पोड में लेकर वापस ले आए। और अब जब जो उसे ले ही रही थी कि अचानक से वो खुद को एक गैलरी में पाती है, जिसके की अलमारी के दरवाजे पर उसकी बेटी का एक नेकलेस टंगा हुआ था। और यहाँ से फिर से पांच हफ्ते भविष्य का समय दिखाया जाता है, जब पृथ्वी पर जो अब उसी सुनसान जगह पर बाहर से आ रही एलिस की आवाजों का पीछा कर रही थी और उसे थोड़ी ही दूर एक और दूसरा कैबिन दिखता है, तो वो उसके अंदर जा पाती है कि वहाँ पर वही सेम अलमारी थी और उस पर उसकी बेटी का नेकलेस दरवाजे पर टंगा हुआ था। सेम यही चीज जो ने पांच हफ्ते पहले स्पेस स्टेशन पर देखी थी, यानी कि तब वो भविष्य देख पा रही थी, मगर वो कैसे, हमें ये आगे पता चलेगा। यहाँ जो जल्दी से दरवाजा खोलती है, जिसमें कि सरप्राइजिंगली उसकी बेटी एलिस ही थी, जो कि अब जो से पूछे जा रही थी कि उसकी माँ इतने दिनों से कहाँ थी। अब सब कुछ काफी ही कंफ्यूजिंग है। पहला तो जो ने एलिस को दूसरे कैबिन में नीचे सुलाया हुआ था, तो ये दूसरी एलिस कहाँ से आई, सब कुछ धीरे धीरे रिवील होने वाला है। अब जो जल्दी से अपनी बेटी को ठंड से बचाने के लिए फिर से अपने पहले वाले कैबिन में आती है और उसे गर्म पानी में नहलाने लगती है, मगर अब सरप्राइजिंगली उसे एलिस अपने पहले वाले बेड पर सोती हुई दिखाई देती है, जहां उसने उसे शुरू में सुलाया था। तो वो दूसरी एलिस कौन थी जो उसे अलमारी में मिली, जो वापिस से भागकर बाथरूम में जाती है मगर अब वहाँ कोई नहीं था। अब यहाँ से कहानी फिर से पाँच हफ़्ते पहले वाले समय में जाती है, जहाँ जो एस्केप शटल को रिपेयर करने में लगी हुई थी और अब तो उसके पास समय भी काफ़ी ही कम बचा था, जहाँ उसे पोल की डेड बॉडी और कैल डिवाइस को ले जा नीचे पृथ्वी पर लैंड करना था। वहीं नीचे भी हेनरी और आयरीन जो के शटल की लैंडिंग की तैयारियों में बिज़ी थे, जहाँ ऊपर जब जो एस्केप पोड में मृत पोल की बॉडी रखी रही थी कि उसे स्टेशन से अजीब सी आवाज़ें आने लगती है, जैसे कि उसके अलावा और भी कोई स्टेशन पर मौजूद हो। सो वो बाहर जाकर उसे देखने लगती है और उसे पोल का कटा हुआ हाथ नज़र आता है। मगर जैसे ही जो ने उसे छुआ ही था कि अब उसे पोल दिखाई देता है, जो कि अभी भी जीवित है। मगर तभी फिर से जो अकेली ही थी और उसे लगने लगता है कि पोल की मौत से और एस्केप पोड ठीक करने की टेंशन में उसे ये सब भ्रम हो रहे होंगे। तो वहीं पृथ्वी पर हेनरी अपने सारे ही रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर उस कैल डिवाइस को पृथ्वी पर वापस लाना चाहता था, क्योंकि उस एक्सपेरिमेंट के रिज़ल्ट अभी भी उस डिवाइस में सेव थे, जहाँ उसे फ़ोन पर अपने ट्विन ब्रदर बर्ड की मदद लेने को भी कहा जाता है। मगर हेनरी इसके लिए मना कर देता है, क्योंकि वो अपने भाई से ज़्यादा बात नहीं करता। दरअसल हेनरी का ट्विन ब्रदर बर्ड बिल्कुल उसी की जैसा दिखता है, और इसलिए ही न्यूज़ वाले बर्ड को हेनरी समझ उसे जो को बचाने वाले मिशन के बारे में भी पूछते हैं, जिसके लिए बर्ड गुस्से में एंकर को डांट देता है कि वो हेनरी नहीं, बल्कि उसका भाई है। तो वहीं ऊपर स्पेस में अब तक जो ने आखिरी वक्त पर अपने एस्केप शटल को रिपेयर कर ही लिया था और वो कैल डिवाइस को भी ले आई थी। सो अब आखिर में अपने परिवार के लिए आखिरी मैसेज रिकॉर्ड कर जो शटल को स्टेशन से लॉन्च करने लगती है, क्योंकि अब कुछ ही सेकंड्स बचे थे और स्पेस स्टेशन पर ऑक्सीजन खत्म हो रही थी कि अब जो जान पाती है कि उसका शटल किसी एरर की वजह से लॉन्च नहीं हो पा रहा है और इसे मैनुअली लॉन्च करने के लिए किसी को बाहर स्टेशन पर जा कंट्रोल रूम से कमांड देनी होगी, जो कि जो कर नहीं सकती, यानी कि अब उसका मरना तय था। कि तभी सरप्राइजिंगली कंट्रोल रूम में किसी की परछाई नज़र आती है, जो कि अब मैनुअली जो के शटल को लॉन्च कर ही देता है और जो हैरानी में काफ़ी ही खुश थी कि पता नहीं कैसे, मगर एक चमत्कार से उसका शटल अपने आप लॉन्च हो गया और अब वो पृथ्वी पर लैंड कर बच ही जाएगी, जहाँ से जो का शटल अब सेफली पृथ्वी पर लैंड कर जाता है, जहाँ नासा की सिक्योरिटी टीम जो को सावधानी से निकालती है। तो वहीं जो की बेटी और पति दोनों ही पहले से उसका बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे और यहाँ वे एक दूसरे को गले लगाते हैं, क्योंकि नीचे सबको लगा था कि शायद से ऊपर स्पेस में ही जो मारी जाएगी। तो वहीं हेनरी भी खुश था, क्योंकि जो स्पेस स्टेशन से उसी कैल डिवाइस को सेफली नीचे ले आई थी। मगर अभी एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है, जहाँ स्पेस स्टेशन पर कंट्रोल रूम में जो के शटल को किसने मैनुअली लॉन्च किया, ये बहुत बड़ा राज है, जो कि बाद में रिवील होगा। तो वहीं नीचे जो खुश थी कि वो फाइनली अपने परिवार अपनी दुनिया में फिर से लौट आई, मगर उसे अभी पता भी नहीं है कि जिस दुनिया को वो अपना मान बैठी है, वो असल में उसकी है ही नहीं।
वही हेनरी जल्दी से उसी स्पेस में किए कैल डिवाइस के एक्सपेरिमेंट रिजल्ट्स को देखने लगता है, जिसमें ब्रह्मांड में फैले डार्क मैटर पर रिसर्च थी। और यहाँ से कहानी फिर से चार हफ़्ते बाद वाली रात पर शिफ्ट होती है, जहाँ जो बड़ी ही हैरानी में अपनी बेटी एलिस से पूछती है कि उसने तो उसे बाथरूम में नहलाने के लिए बैठाया था, जहाँ नन्ही एलिस कहती है कि मगर वो तो आते ही सो गई, और वैसे भी जब से उसकी माँ स्पेस स्टेशन से वापस आई है तो वो इतना बदल क्यों गई। अब ये सुनने के बाद तो जो भागकर अब उसी कैल डिवाइस को लेने जाती है और कहती है कि उसे दूसरी एलिस को अभी ढूंढना ही होगा और वो इस एलिस के साथ वहीं दूसरे कैबिन वाली दिशा में जाने लगती है। तो वहीं पास्ट में जो स्पेस से सेफली वापस लौटने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है और पोल की स्टेशन पर हुई मौत के बाद उसकी पत्नी को सांत्वना देती है। मगर अब सरप्राइजिंगली जो को ये बताया जाता है कि जो नाम वो पोल की पत्नी का बता रही थी वो पूरी तरह से गलत है, लेकिन जो को तो पक्के से याद था कि ये नाम उसे पोल ने ही खुद से ही बताया था, तो ये गलत कैसे हो सकता है। तो वहीं हेनरी अभी तक भी कैल डिवाइस के डेटा को रीड करने की कोशिश कर रहा था, जो कि काफी ही वियर्ड था। जहां नासा में अभी स्पेस स्टेशन पर हुए उस हादसे की जांच शुरू होती है कि स्टेशन पर वो धमाका अचानक से कैसे हुआ था, और वो स्टेशन के सारे ही सीसीटीवी फुटेज को खंगालने लगते हैं। मगर जब जो उन्हें बताती है कि उसने एक ऑरेंज सूट में किसी मरी हुई फीमेल एस्ट्रोनॉट को देखा था, तो उसकी बातों का कोई भी भरोसा नहीं करता, क्योंकि ना तो उन्हें किसी फुटेज में वो मरी हुई एस्ट्रोनॉट नजर आई, और वैसे भी उनके पास ऐसे किसी भी एस्ट्रोनॉट का पिछले पचास सालों का डेटा नहीं था जिसमें कि कोई एस्ट्रोनॉट स्पेस में गायब हुआ हो या वो मारा ही गया हो और उसकी बॉडी उन्हें ना मिली हो। और चूंकि सबको लग रहा था कि जो शायद से बीमार है, तो वे उसे कुछ दिन दवाइयां लेकर आराम करने को कहते हैं ताकि उसकी मेमोरी अच्छे से काम करे, और जो यहाँ से घर जाती है। मगर अब यहाँ उसका पति काफी वियर्डली बिहेव कर रहा था, जैसे कि उनके बीच रिश्ता अच्छा ना चल रहा हो, मगर जो के अनुसार तो ऐसा कुछ नहीं था। तो वहीं नन्ही एलिस भी जो को काफी अजीब लगती है और उसका बिहेवियर, उसके एक्शंस सब कुछ जो को काफी ही अनजाने लग रहे थे। यहाँ अगले ही दिन फिर से जो को कहा जाता है कि उसे अपनी स्टेटमेंट बदलनी ही होगी और ये कहना होगा कि किसी इंटरनल एरर की वजह से वो धमाका हुआ था और वहाँ कोई मारी हुई एस्ट्रोनॉट थी ही नहीं। मगर जो इसके लिए तैयार नहीं होती। वहीं जब वो मीटिंग के बाद अकेली ही थी कि उसका बॉस फ्रेडरिक अब उसके पास उसे अजीब तरह से छूने लगता है, जैसे कि उनका कोई अफेयर चल रहा हो। मगर जो इसके लिए हैरानी से मना करती है कि वो अपने पति से धोखा कर भला उससे अफेयर क्यों ही करेगी। और यहाँ से वो समझ पा रही थी कि क्यों उसका पति मैग्नस उससे अच्छे से बात नहीं करता, मगर उसे अभी भी ये समझ नहीं आता कि उसने तो कभी उसके बॉस से अफेयर किया ही नहीं, तो ये सब हो क्यों रहा है। और वो अपने पति के पास जा उसे बहुत प्यार करने का कहती है, जहाँ से दोनों इंटीमेट होते हैं। तो वहीं हेनरी को कैल डिवाइस की रीडिंग से बेहद ही चौंकाने वाली बात पता चली थी कि एक हमारा ही यूनिवर्स नहीं है, बल्कि हमारे जैसे और भी यूनिवर्सेस हैं जिनमें हमारे ही अलग अलग वर्जन्स रहते हैं, यानी कि हम मल्टीवर्स का एक छोटा सा हिस्सा भर हैं।
अब हेनरी ये जान काफी ही खुश था कि फाइनली मल्टीवर्स की थ्योरी सच होने के साथ साथ सबूत उसे मिल चुके हैं, जहां हेनरी जो से मिलने भी जाता है और उसे बाहर एलिस मिलती है। तो अब वो उसे ही बातों बातों में श्रोडिंगर्स कैट के थॉट एक्सपेरिमेंट के बारे में समझाने लगता है कि कैसे वैज्ञानिक अभी तक भी फिजिक्स को पूरी तरह से समझ नहीं पाए हैं, जबकि अल्बर्ट आइंस्टाइन ने पहले ही बता दिया था कि कैसे एक ही सब्सटेंस दो अलग अलग जगहों पर मौजूद हो सकता है और वो भी अलग अलग रूपों में, यानी कि पैरेलल यूनिवर्सेस। हेनरी यहाँ एलिस के खिलौने का एग्जाम्पल भी देता है कि कैसे उसका खिलौना इस यूनिवर्स में तो बेशक व्हाइट है, मगर एक दूसरे पैरेलल यूनिवर्स में इसी जैसा एलिस के पास यही खिलौना ब्लैक भी हो सकता है और इन दोनों ही यूनिवर्सेस के बीच ये खिलौना दोनों ही रंगों में मौजूद होगा जब तक कि कोई इसे ऑब्जर्व ना करे, जिसे कि ऑब्जर्वर्स इफेक्ट कहा जाता है। अब यहाँ से हेनरी जो से मिलकर उसे thanks भी बोलता है कि उसने कैल डिवाइस को सही सलामत वापस ला, उस पर बहुत बड़ा उपकार किया है। वहीं अगले ही दिन जब जो अपने साथी क्रू मेंबर्स के साथ थी तो उसे बड़ी ही हैरानी वाली बात पता चलती है कि जिस फीमेल एस्ट्रोनॉट को मरा हुआ उसने स्पेस में देखा था, दरअसल वो कोई और नहीं बल्कि आयरिन ही थी, जो कि अभी नासा की हेड है। और वो फोटो उन्नीस सौ सड़सठ की थी जब आयरिन एक एस्ट्रोनॉट थी, मगर वो तो अभी भी जिंदा है। तो जो ने उसे मरा हुआ कैसे देख लिया, और वो भी उसकी जवानी वाले रूप में जब वो एस्ट्रोनॉट थी। अब जो के लिए यहाँ सब कुछ उलझता ही जा रहा था। वहीं जब जो अपने साथियों के साथ कमांडर पोल की कब्र पर फूल चढ़ाने भी जाती है तो जो को फिर से पोल जिंदा दिखाई देता है और जो डर जाती है, जहाँ तो उसे खुद भी लगने लगा था कि कहीं वो सच में ही तो भ्रम में नहीं फंस रही, और इसीलिए ही अब वो कमीशन के पास जा उनकी सारी ही बातें मान लेती है। और जो उसने स्पेस में यंग आयरन की लाश देखी थी वो उसे उसका भ्रम होने की गवाही देती है। जहाँ जो को लग रहा था कि फाइनली वो रिलैक्स कर अपनी फैमिली के साथ अच्छे से रह पाएगी, मगर जब वो उनके साथ अपने पुराने जर्मनी वाले घर में जाती है तो उसे फिर से काफी कुछ पहले से अलग लगने लगता है, जैसे कि अब उनके पास ब्लू कार है, जबकि जो को तो अच्छे से याद था कि उनके पास रेड कार थी। यही नहीं, अगले कुछ दिन जो वे यहाँ बिताते हैं तो जो जान पाती है कि उसका पति पिछले कुछ समय से उसे डिवोर्स देने की सोच रहा था, क्योंकि उसे जो कि उसके बॉस फ्रेडरिक से अफेयर का पता चल चुका था। मगर स्पेस से आते ही जो बदल गई और उसने डिवोर्स देने का फैसला टाल दिया। इसके अलावा जो के रूम में एक पियानो भी है, मगर जो को तो कभी पियानो में इंटरेस्ट था ही नहीं। वही नन्ही एलिस जो कि स्वीडिश भाषा समझ नहीं पाती, जबकि जो को तो अच्छे से याद था कि दोनों ही माँ बेटी ने एक साथ मिलकर स्वीडिश भाषा बोलनी सीखी थी। अब जो के साथ ये सब क्यों हो रहा है ये उसे तो नहीं पता, मगर हेनरी को इसका एक क्लू मिल चुका था और वो अपने कैल डिवाइस से मिली जानकारी को एक और वैज्ञानिक से डिस्कस करने लगता है कि कैसे उसे लगता है कि जब पोल ने स्पेस में कैल डिवाइस से एक्सपेरिमेंट किया था तब उन्होंने गलती से एक दूसरे पैरेलल यूनिवर्स का पोर्टल ही खोल दिया और यहाँ से जो के साथ जो कुछ भी हो रहा है अब वो सब क्लियर होने लगता है कि वो उसी एक्सपेरिमेंट के वक्त एक दूसरे पैरेलल यूनिवर्स में शिफ्ट हो गई और जिस पृथ्वी पर वो अभी लैंड की थी वो असल में उसकी थी ही नहीं।
क्योंकि यहाँ की जो का उसके बॉस से अफेयर था, मगर इस जो का अपने यूनिवर्स में ऐसा कुछ नहीं था और इसलिए ही जो को इस यूनिवर्स में अपने पति और बेटी से लेकर सब कुछ काफी अलग लग रहा था। हालांकि अभी जो और हेनरी दोनों को ही नहीं पता था कि ये जो इस यूनिवर्स की है ही नहीं। यहाँ जो का बॉस फ्रेडरिक अब उससे फिर से मिलने आता है और कहता है कि वो स्पेस वाले मिशन से आने के बाद इतनी क्यों बदल गई और वे तो साथ में घूमने जाने वाले थे। मगर अब जो उससे कहती है कि उसे नहीं पता कि फ्रेडरिक ये सब क्यों कह रहा है, मगर वो अपने पति के साथ ही खुश है और वो आगे से उससे मिलने ना आए। जहाँ जब जो घर जाती है तो उसे एक पार्सल मिलता है जिसमें कि डेनमार्क में मौजूद एक ऑब्जर्वेटरी में कुछ लोगों ने जो के लिए दो टेप रिकॉर्ड्स भेजे थे जो कि उनके रेडियो में रिकॉर्ड हुए। अब एक टेप तो जो का ही था जब वो स्पेस सेंटर पर एस्केप शटल को रिपेयर कर रही थी, तो दूसरा उन्नीस सौ सड़सठ में हुए किसी स्पेस मिशन का था जिसमें भी कोई फीमेल एस्ट्रोनॉट ही थी। तो जो को लगता है कि उसे वहां जा इसके बारे में पता करना चाहिए और वो अपने पति मैग्नस से भी इसके बारे में कहती है। मगर अब तक मैग्नस को लगने लगा था कि जो दिमागी रूप से बीमार हो गई है और इसीलिए ही वो स्पेस से आने के बाद इतनी बदल गई। तो अब नासा में फोन कर जो कि मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए कहने लगता है, मगर जो ऐसा नहीं चाहती थी। और इसी बहस के बीच अब उससे मैग्नस को धक्का लगने से वो वहीं बेहोश हो जाता है और यहाँ से जो फैसला करती है कि जो कुछ भी अजीब उसके साथ हो रहा है वो उसके बारे में पता लगाएगी। तो वो बेहोश मैग्नस को वहीं छोड़ अपनी बेटी एलिस के साथ जाने लगती है और रास्ते में लैब में रुक अब उसने उसी कैल डिवाइस को भी चुरा लिया था, क्योंकि उसे पक्के से यकीन था कि ये सब उसके साथ इसी डिवाइस की वजह से हो रहा है जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने इसके ऊपर स्पेस में किया था। तो वहीं जो को भी अब लगने लगा था कि ये उसका यूनिवर्स नहीं है, मगर चूंकि जो इस यूनिवर्स की नहीं है तो उसकी यूनिवर्स में क्या हुआ होगा। उसकी यूनिवर्स के स्पेस स्टेशन में उस दिन घटना यहाँ से बिल्कुल अलग हुई थी। अब वो क्या बड़े बड़े ट्विस्ट से भरी इससे आगे की कहानी को जानिए इस जबरदस्त सीरीज के दूसरे पार्ट में। सो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें इस सीरीज के आने वाले पार्ट और ऐसी ही और भी सीरीज के लिए। Thank you.